वाले शेयर्स पर नजर डालते हैं। इसके अलावा कई सारे नतीजे आए थे, उस पर भी नजर डाल देते हैं। हमारे साथ अब स्टूडियो में शरद जी जुड़ चुके हैं। सबसे पहले बताएँ, नतीजों के दम पर कौन से stocks फोकस में रहेंगे?
बिल्कुल आशीषा, बहुत सारे जो है मिड कैप स्मॉल कैप के अर्निंग्स ज़्यादा फोकस पे रहेंगे तो उस पर हम नज़र डालते हैं। DLF की बात करें तो नंबर्स बहुत स्ट्रांग आए हैं और सब अनुमान से बेहतर देखने मिले हैं और इम्पॉर्टेंटली जो है अशोक त्यागी जी को जो है वो अब सीएफओ भी बन गए हैं इन एडिशन टू उनके जो एमडी के पोजीशन है। ओवरऑल एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए थर्टी सिक्स थाउजेंड करोड़ का सेल्स पोटेंशियल DLF ने कहा है, ये बहुत बड़ा आंकड़ा है। वही Aarti Pharma लैब्स के बारे में बात करें तो स्टॉक में जो है शानदार नतीजे देखने मिले हैं और यहाँ पे याद रखिए रेवेन्यू, पैट, एबिटा तीनों ही रिकॉर्ड लेवल्स पे आया है। श्रीराम पिस्टन्स के बारे में बात करें तो बहुत स्ट्रॉन्ग नंबर्स आया है और हाईएस्ट एवर रेवेन्यू और एबिटा रजिस्टर किया गया और मार्जिन्स में भी देखें तो 140 बेसिस पॉइंट्स का ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ग्रोथ देखने मिला है। वहीं जेएसपीएल की बात करें जो inline set of numbers largely देखने मिले हैं और एबिटा में लगभग 12 परसेंट का उछाल आया है। charlotte hotels की बात करें तो largely inline set of numbers देखने मिली है और नेट प्रॉफिट 125 परसेंट बढ़ा है। वही सनोफी इंडिया की बात करें तो कंसोलिडेटेड बेसिस पे यहाँ पे कमज़ोर नतीजे देखने मिले हैं, अनुमान से कम नंबर्स हैं, स्पेशली पैट और एबिटा में देखने मिला है एनालिस्ट के मुताबिक। तो ये सारे इंपॉर्टेंट stocks हैं जहाँ पे आज मूवमेंट देखने मिल सकता है, पर ये चुनिंदा stocks हैं, पर ऑफकोर्स DLF और Aarti Pharma लैब में जो है ज़रूर फोकस रखिएगा।
ठीक है, तो ये तो stocks थे जो नतीजों के दम पर फोकस में रहेंगे, लेकिन nifty50 से आज bharti airtel के नतीजे आने वाले हैं। अनुमान लेकर मेरे सहयोगी सौमित जुड़ चुके हैं। सौमित, बताएं आंकड़ों में क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए और उसके अलावा मैनेजमेंट कमेंट्री, एआरपीयू को लेकर क्या एक्सपेक्टेशंस रहेगी?
नंबर्स एक्सपेक्टेड है bharti airtel से fourth quarter of F Y twenty four में रेवेन्यूज करीब टू परसेंट हायर हो सकती है ना कंसोलिडेटेड बेसिस, एबिटा करीब थ्री परसेंट हायर हो सकती है। नेट प्रॉफिट में अगर आप देखें तो करीब थर्टी फोर परसेंट की सिक्वेंशियल बेसिस पे जंप आने की एक्सपेक्टेशंस है। अब ये तो रही एक्सपेक्टेशंस, बट uh, कुछ ही दिन पहले कंपनी की सब्सिडरी जो है एयरटेल अफ्रीका, उन्होंने नंबर्स रिपोर्ट किए थे और उनके नंबर्स अनुमान से थोड़े ख़राब आए थे क्योंकि नायरा जो करेंसी है वहाँ की उसमें डिवैल्यूएशन हुआ था डॉलर के सामने और इसी कारण जो नंबर्स थे वो थोड़े वीकी साइड पे थे, तो शायद जो कंसोलिडेटेड नंबर्स है एयरटेल के वो भी थोड़े खराब आने की एक्सपेक्टेशंस अब एक्चुअली स्ट्रीट ने बिल्ड करना शुरू कर दी है। बट एयरटेल के नंबर्स आने पे सबसे ज़्यादा फोकस रहता है इंडिया मोबाइल इंडिया मोबाइल बिजनेस के परफॉर्मेंस पे, और वहाँ पे अगर आप देखेंगे तो इंडिया मोबाइल रेवेन्यू और एबिटा जो है उसमें करीब टू परसेंट की ग्रोथ एक्सपेक्टेशंस है और ये जो ग्रोथ है ये प्योरली हायर सब्सक्राइबर बेस और हायर आरपू की वजह से है। अब आरपू सिक्वेंशियली अगर आप देखेंगे तो वन परसेंट से ग्रो कर सकती है क्योंकि आ, हमें continuously two G to four G subscriber churn देखते हुए मिल, आ, देखते मिला है और इसी कारण आरपू नंबर है वो करीब वन परसेंट से बढ़ सकता है। उसके अलावा जो बाकी बिजनेसेस है मोबाइल में, अगर आप, इंडिया में अगर आप देखेंगे जैसे कि होम ब्रॉडबैंड बिजनेस, वहाँ पे अच्छा नंबर आने की एक्सपेक्टेशंस है क्योंकि सब्सक्राइब सब्सक्राइबर एडिशंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहने की एक्सपेक्टेशंस है। एंटरप्राइज बिजनेस में हेल्दी ग्रोथ आ सकती है, डीटीएच बिजनेस थोड़ा बहुत म्यूटेड रह सकता है।
फोर्थ क्वार्टर पे। बट नंबर्स के अलावा किन चीज़ों पे ध्यान रखनी होगी, पहले तो कंपनी का जो कैपिटल एक्सपेंडिचर आउटले क्या रहेगा एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए, इसको लेके क्या कमेंट्री आ रही है उस पर ध्यान रखना होगा, और टैरिफ हाइक को लेके क्या कमेंट्री आ रही है इस पर सबसे ज़्यादा नज़र रहेगी मार्केट की bharti airtel के नंबर्स से।
ठीक है, तो bharti airtel के नतीजों पर अपनी नजर रखें। आज मार्केट आवर्स के बाद नतीजे आएंगे और मैनेजमेंट की कमेंट्री क्या निकल कर आती है उस पर भी स्ट्रीट की नजर रहेगी। आगे बढ़ते हैं कुछ और stocks.